दोस्तों हल्दी एक ऐसी एंटिबाउटिक है जिससे स्वास्थे को कई अद्भुत लाब मिलते हैं। खाने का स्वात बढ़ाने के लिए भी भारत में हल्दी का इस्तेमाल सदियों से किया जाता आ रहा है। हल्दी को खाने या दूद में ही नहीं बलकि गर्म पानी में मिलाकर पीने से भी कई स्वास्थ लाब होते हैं। हल्दी एंटियोक्सिडेंट की तरह काम करती हैं और इसमें सूजन रोधी एवं बैक्टीरिया रोधी गुण भी मौझूद होते हैं। आज हम आपको अपने इस खास वीडियो के जरिये गर्म पानी और हल्दी के फायदे और नुकसान दोनों के बारे में बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले ये जान लेते हैं कि इस सुपर एंटिबाउटिक यानी की हल्दी के पानी को आप किस तरह घर पर बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक गिलास गर्म पानी लेना है या फिर एक गिलास पानी को गैस पर गर्म होने के लिए रखते और फिर यह पानी जैसे ही उबलने लगता है तब इसमें एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाले और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले और फिर इसमें चम्मच शहद भी डाल सकते हैं अब इस पानी को रोजाना सुभा उठते ही पिए और खाली पेट इस पानी को पीने से आपको क्या-क्या फायदे होंगे इस बात को जान लेते हैं सबसे पहले तो आपकी इम्यूनिटी मजबूत होती है और यह फ्लू सर्दी जुकॉम जैसे खत्रों को कम कर सकता है हल्दी के बैक्टीरिया रोधी प्रभाव से घाव को भी जल्दी भरने मदद मिलती है हल्दी का पानी सूजन को जोडों के उतकों को नुकसान पहुचाने से रोकता है जिससे आपके जोडों के दर्द में बचाव या राहत मिलती है साथ ही हल्दी वाला पानी पीने से खून नहीं जमता और यह हूं को साफ भी करती हैं। तो यह दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है। हल्दी पानी पीने के ऐसे ही बहुत सारे शरीर को लाब मिलते हैं। और अगर आप जानना चाहते हैं कि हल्दी का इस्तेमाल किस किस को नहीं करना चाहिए तो उस वीडियो की लिंक आपको कमेंट बॉक्स और आई बटन दोनों में मिल जाएगी उस वीडियो को जाकर जरूर देखें तो ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से करें